जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Gyan RBL में। दोस्तों आपको पता है कि आपके बहुत सारे एग्जाम लगे हैं, चाहे वो रेडियो ऑपरेटर का हो दोस्तों, ठीक है, या फिर दोस्तों यूपी पुलिस, या फिर आने वाली वैकेंसी यूपीएसआई या लेखपाल। आपको पता है दोस्तों उसमें हिंदी और दोस्तों आपको बता दें कि उसके साथ ही साथ दोस्तों कंप्यूटर के क्वेश्चंस हर एक उसमें पूछे जाएंगे, ठीक है। तो उसी के लिए दोस्तों हम जो ये प्रीवियस ईयर पेपर है, यानी अभी जो दोस्तों 2021 में दोस्तों आपके एग्जाम हुए थे, आपको पता है कि एएसआई UP ASI के, ठीक है, UP ASI के दोस्तों एग्जाम हुए हैं 4 से 5 दिसंबर को, ठीक है, 4 शिफ्टों में हो दोस्तों। उसका हम एक ये शिफ्ट लेकर आए हैं दोस्तों, इसको हम सॉल्व करेंगे। और इसमें हम आपको बता दें कि इसमें हम 50 क्वेश्चन देखेंगे, जिसमें से 25 आपके हिंदी होंगे और 25 क्वेश्चन होंगे आपके कंप्यूटर से। तो दोस्तों इनको हम सॉल्व करेंगे, थोड़ा इनके बारे में जानेंगे भी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। और कमेंट बॉक्स में मैं और बताइएगा कि क्या आप हर एक पार्ट के क्वेश्चन देखना चाहते हैं, यानी कि दोस्तों जो 4 शिफ्ट इसमें हुई हैं उसके अलावा दोस्तों आपके जो यूपीएसआई के हैं वो भी हम सब कुछ दोस्तों पूरा कंप्लीट दोस्तों कराने वाले हैं। इसके अलावा आपको पता है कि हमने दोस्तों हिंदी का भी नया बैच स्टार्ट किया है, कुछ दिन में दोस्तों उसमें और सारी वीडियो आनी स्टार्ट हो जाएंगी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, देखते हैं आप लोग इसमें से कितने क्वेश्चन कर पाते हैं। आपको बता दें दोस्तों कि दोस्तों पाँच दिसंबर के पाँच दिसंबर के फर्स्ट शिफ्ट का पेपर है UP ASI, ठीक है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है दोस्तों। टेब्यूलेटर जिसका उपयोग सांख्यिकी सूचनाओं को संसाधित करने हेतु कार्ड्स को पंच करने के लिए किया जाता है, का आविष्कार किसने किया? क्वेश्चन ये है दोस्तों कि टेब्यूलेटर का आविष्कार किसने किया? तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए हरमन होलेरिथिन, है ना। तो दोस्तों हमारा सी ऑप्शन बिल्कुल और बिल्कुल राइट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला है, देखिए हिंदी क्वेश्चन आ चुका है, मुंह तोड़, मुंह को तोड़ने वाला, ठीक है। तो दोस्तों क्या हो जाएगा इसमें, बिल्कुल अच्छा आपको पता होगा कौन समास होगा, तत्पुरुष समास होगा दोस्तों। क्या हो जाएगा, तत्पुरुष समास। आपको पता होना चाहिए तत्पुरुष समास वो समास होता है जिसमें दोस्तों कारक चिन्ह का लोप पाया जाता है। किसका दोस्तों, कारक चिन्ह का लोप पाया जाता है, ठीक है। और आपको पता होना चाहिए अगर हम बात अव्यय भाव के बारे में बात करें तो अव्यय भाव एक ऐसा समास है जिसका प्रथम पद प्रधान होता है दोस्तों। क्या होता है, प्रथम पद प्रधान होता है, उसे हम अव्ययभाव समास कहते हैं। और बहुव्रीहि समास एक ऐसा समास है, एकमात्र ऐसा समास है जिसका कोई भी पद प्रधान नहीं होता। तो हमारा बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों तत्पुरुष समास का जाएगा तत्पुरुष समास। चलिए अगला है कि का वर्ग में घोष वर्ण कितने होते हैं दोस्तों। का वर्ग में घोष वर्ण कितने होते हैं दोस्तों, आपको पता है का वर्ग में टोटल 5 वर्ण होंगे, का, खा, गा, घा और अंगा। ठीक है दोस्तों, तो और आपको पता है कि दोस्तों घोष और अघोष क्या होते हैं, तो आपको पता है दोस्तों पहले वाले दो क्या होते हैं दोस्तों, ये अघोष हो जाते हैं। क्या हो जाते हैं दोस्तों? अघोष हो जाते हैं, और ये वाले तीन क्या होंगे? सघोष हो जाएंगे। ठीक है, ये चीज आपको पता होना चाहिए। क्या हो जाएंगे दोस्तों? ये देखिए ये दोनों क्या हो जाएंगे, ये अघोष होते हैं और इनको सघोष या घोष कहते हैं। तो आपको पता चल गया होगा कि गा, घा और अंगा। तो का वर्ग में कितने होते हैं दोस्तों? तीन वर्ण क्या होते हैं? घोष या फिर सघोष होते हैं। अगर वहीं पूछता घोष कितने हैं तो दो बताने थे, तो हमारा सही ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी। चलिए अगला क्वेश्चन है, व्यास प्राप्त, व्यास सम्मान प्राप्त शिव प्रसाद सिंह की कृति का नाम क्या है? नीला चांद। दोस्तों ये किस विधा की रचना है दोस्तों? आपको पता होगा कि नीला चांद के लिए शिव प्रसाद सिंह जी को व्यास सम्मान मिला था और ये इनके क्या है? उपन्यास है। क्या है दोस्तों? उपन्यास है। चलिए अगला क्वेश्चन, एक डिजिटल संचार तंत्र में यदि आप रव प्रतिच्छा प्रतिरक्षा बढ़ाना चाहते हैं तो किसको बढ़ाने की आवश्यकता होगी दोस्तों? तो आपको पता होना चाहिए कि सिग्नल पावर को आपको बढ़ाने की आवश्यकता पड़ेगी। किसको दोस्तों? Signal power. अब देखिए कैड का पूर्ण नेम क्या होगा आपको पता होगा, कंप्यूटर एडेड डिजाइन। दोस्तों ये कैड का फुल फॉर्म होता है। देखिए तो इजी सा क्वेश्चन है, ठीक है, आपको भी पता होगा क्योंकि फुल फॉर्म आपको जरूरी याद रखने होते हैं। चलिए अगला दोस्तों देखिए स्पेस है, डिस्क पर फाइल को पुनर्व्यवस्थित करने की प्रक्रिया को संदर्भित करता है ताकि सभी डेटा संलग्न हो जाए। कौन करता है? तो कौन करता है दोस्तों? तो ये बताना आपको कौन दोस्तों? तो डीफ्रैगमेंटेशन दोस्तों। ठीक है, तो हमारा डी ऑप्शन बिल्कुल और बिल्कुल क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। चलिए अगला है दोस्तों, एक एक क्या है दोस्तों, यहाँ स्पेस भरना, एक डिजिटल नेटवर्क पर संचार की एक बुनियादी इकाई है। तो क्या है दोस्तों? तो डेटा पैकेट। क्या डेटा पैकेट दोस्तों क्या है? एक डेटा पैकेट एक डिजिटल नेटवर्क पर संचार की एक बुनियादी इकाई होती है। चलिए अगले क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। एमएस वर्ड में का उपयोग टेक्स्ट के फॉर्मेट को कॉपी करने के लिए कहता है दोस्तों, किसको? तो फॉर्मेट पेंटर को दोस्तों, ठीक, इसको फॉर्मेट पेंटर को, ठीक है, आपको पता होगा फॉर्मेट पेंटर के बारे में, ठीक है। चलिए अगला है फिर दोस्तों स्पेस है कि जावा में एक एप्लीकेशन होती है जिसका उपयोग क्लाइंट साइट पर छोटे एप्लीकेशंस को भेजने और उन्हें चलाने यानी रन कराने के लिए क्या था दोस्तों, उसको क्या बोलते हैं? एप्लेट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं? एप्लेट्स। तो हमारा बी ऑप्शन बिल्कुल और बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए अगला है कि लहंदा भाषा का विकास अपभ्रंश के किस रूप से हुआ दोस्तों? आपको पता होना चाहिए कि लह, लहंदा जो भाषा दोस्तों वो पैसाची से निकला है। किससे दोस्तों? पैसाची से निकला हुआ है। सौरसेनी से आपको पता है दोस्तों हिंदी है, ठीक है, तो ये चीजें आपको बिल्कुल अच्छे से याद रखनी है, ठीक है। चलिए अगला दोस्तों देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है कि सर्वर से जानकारी को पुनः प्राप्त करने के लिए किस प्रकार के एच टी टी पी अनुरोध का उपयोग किया जाता है दोस्तों, किसके? गेट का। किसका दोस्तों? जीईटी गेट का प्रयोग करते हैं। चलिए अगला है तेरह नंबर क्वेश्चन, हेक्साडेसिमल संख्या पद्धति का आधार बेस क्या होता है दोस्तों? तो आपको पता होना चाहिए कितना होता है, सोलह होता है। कितना? सोलह। चलिए अगला है एम एस एक्सेल में सेल को संपादित यानी कि एडिट करते समय लाइन ब्रेक प्रविष्टि करने का शॉर्टकट कौन सा होता है दोस्तों? आपको पता होना चाहिए कंट्रोल प्लस इंटर। क्या? कंट्रोल प्लस इंटर दोस्तों। चलिए अगला दोस्तों देखिए ये आ गया आपका क्या, देखिए इनमें से कौन सा उपसर्ग सुमेलित नहीं है दोस्तों? तो कौन सा उपसर्ग क्या है, सुमेलित नहीं है मेरे दोस्तों। देखिए अधिकार में आपको पता है अधि उपसर्ग होगा, बिल्कुल सही है। पर्यावरण में परिधन आवरण दोस्तों बिल्कुल सही है। निर्वाह में निर हो जाएगा दोस्तों, बिल्कुल सही है। और निष्कलंक में दोस्तों ये देखिए खटकोड़ा वाला खाने होता है, निस हमेशा और हमेशा कैसा होता है दोस्तों, ऐसा वाला ना, तो ये दोस्तों ये आपका गलत हो जाएगा। तो बिल्कुल सही हमारा डी ऑप्शन ये क्या है, निष्कलंक दोस्तों, ये आपका गलत है। चलिए अगले क्वेश्चन तक चलते हैं। सोलह नंबर क्या है, जब आप कोई टेक्स्ट एडिटर खोलते हैं तो कंप्यूटर स्क्रीन पर टिमटिमाता चिन्ह, इसको दोस्तों क्या कहलाता है दोस्तों? आपको पता होगा जब हम कोई चीज चलाते हैं दोस्तों तो यहाँ पर जो कंप्यूटर चलाते हैं उसमें एक कर्सल जैसा दिखता है दोस्तों, उसको क्या बोलते हैं हम, कर्सल बोलते हैं, जिसको कहते हैं कर्सल लेके जाते हैं, जो टिमटिमाता हुआ होता है, जिससे एरो को हम लेके जाते हैं, ऐसे बना होता है, ठीक है, किसी भी ले जाने के लिए उसको कर्सल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कर्सल बोलते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में एक ही पेज पर एक नया सेक्शन शुरू करने के लिए किस प्रकार का सेक्शन ब्रेक मदद करता है? तो दोस्तों किस प्रकार का, तो कॉन्टिन्यूअस का। कैसा? कॉन्टिन्यूअस का, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि किस छंद के प्रत्येक चरण में 16-16 मात्राएं होती है दोस्तों? तो प्रत्येक चरण में 16 मात्राएं किसके होंगी? तो ये दोस्तों आपको पता होना चाहिए चौपाई में 16-16 मात्राएं होती, तो बिल्कुल सही। आपको पता होना चाहिए कि दोहा में दोस्तों 13-11 मात्राएं होती, कितनी कितनी? 13 और 11 मात्राएं, ठीक है। जबकि दोस्तों आपको पता है सोरठा इसका उल्टा होता है, सोरठा में 11-13 मात्राएं होंगी, ठीक है। तो ये चीज आप बिल्कुल याद रखेंगे। और चौपाई दोस्तों सममात्रिक छंद है, क्या है? सममात्रिक छंद है चौपाई। चलिए अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने फायरफॉक्स वेब ब्राउजर विकसित किया दोस्तों? तो आपको पता होगा फायरफॉक्स वेब ब्राउजर किसका है दोस्तों? तो मोजिला। किसका? मोजिला दोस्तों, ठीक है। तो ये चीज आप याद रखेंगे। चलिए अगला देखते हैं, नेक्स्ट क्या है कि मल्टीमीडिया में जीआईएफ का अर्थ क्या होता है दोस्तों? जीआईएफ का फुल फॉर्म पूछा है तो आपको पता होगा ग्राफिक्स इंटरचेंज फॉर्मेट दोस्तों। क्या हो जाएगा? ग्राफिक इंटरचेंज फॉर्मेट। चलिए अगला देखते हैं, अगला क्या है कि ईमेल भेजते समय बीसीसी क्या दर्शाता है दोस्तों? तो बीसीसी क्या दर्शाता है? तो ब्लाइंड कार्बन कॉपी। चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए कि निम्नलिखित में से कौन सा माइक्रोसॉफ्ट द्वारा विकसित एक वेब ब्राउजर है दोस्तों? तो क्या है? तो आपको पता होगा जब आप माइक्रोसॉफ्ट कुछ यूज करते हो दोस्तों विंडो में, तो दोस्तों आपको इंटरनेट एक्सप्लोरर मिलता है दोस्तों, वो माइक्रोसॉफ्ट का ही वेब ब्राउजर होता है दोस्तों, ठीक है। मोजिला का है फायरफॉक्स दोस्तों ना, तो ये चीज याद रखेंगे, अभी आगे पूछा भी गया है। अगला है इनमें से किसे मस्तिष्क कहते हैं दोस्तों, कंप्यूटर का मस्तिष्क किसको कहते हैं दोस्तों? आपको पता होना सीपीयू है ना, कंट्रोल प्रोसेसिंग यूनिट दोस्तों, जिसे हम क्या बोलते हैं, कंप्यूटर का मस्तिष्क बोलते हैं। ठीक है, चलिए अगला है वेबसाइट के संबंध में डॉट ई डी यू का अर्थ क्या होता है दोस्तों? आपको पता होगा डॉट ई डी यू मतलब होता है एजुकेशन। ठीक है, क्या होता है? डॉट ई डी यू मतलब क्या होता है? एजुकेशन दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, प्रत्येक शब्द का संधि विच्छेद का दोस्तों प्रतिधन एक। आपको पता है कि जब कभी दोस्तों प्रत्येक का संधि विच्छेद करते हैं क्या हो जाएगा, प्रतिधन एक होगा। और ये कैसी संधि होगी दोस्तों, तो आपको पता होना चाहिए ये यण संधि होती है। क्या होती है? यण संधि का उदाहरण है प्रत्येक। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन, सिम्बियन क्या है दोस्तों? आपको पता होगा सिम्बियन दोस्तों पहले मोबाइल चलते थे, क्या है ये? मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम, जैसे जावा हो गया, सिम्बियन हो गया, विंडो हो गया, है ना। तो दोस्तों ये मोबाइल के होते हैं। ठीक है, तो सिम्बियन क्या है? एक मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम है। ठीक है, चलिए अगला है, इनमें से कौन सा वर्ण अघोष महाप्राण है दोस्तों? तो आपको पता होना चाहिए, देखिए एक चीज समझा दें आपको, जैसे पहले लाइन के दो अक्षर अघोष होते हैं, मगर दोस्तों पहला अल्प प्राण होगा और दूसरा महाप्राण। तो दोस्तों हमें कौन सा मिल रहा है? महाप्राण। अघोष भी चाहिए तो अघोष देखिए दोनों हैं, मगर दोस्तों ये आ का क्या है? ये अल्प प्राण है, ये महाप्राण। तो दोस्तों दूसरे लाइन का हो जाएगा, तो ये हमारा खा क्या हो जाएगा, यही आपका अघोष महाप्राण हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला है, पाली का प्रयोग किस धर्म के ग्रंथों में किया गया दोस्तों? आपको बता दें कि पाल, पाली भाषा का प्रयोग किसने किया? तो गौतम बुद्ध ने किया है। और बौद्ध धर्म के जितने भी पुस्तक लिखे गए हैं, कोई भी चीज लिखी गई है, ग्रंथ लिखा गया, वो दोस्तों किसमें लिखी गई है? पाली में। तो हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा बौद्ध धर्म। आपको बता दें कि जहां जैन धर्म की बात आती है दोस्तों, तो जैन धर्म में दोस्तों प्राकृत भाषा का प्रयोग किया था महावीर स्वामी जी ने। ठीक है, तो ये भी क्वेश्चन अगर पूछा जाए तो याद रखना कि महात्मा गौतम सॉरी महावीर जी ने किस किसका प्रयोग किया था, कौन सी भाषा का? तो महावीर स्वामी ने जैन धर्म के जो तीर्थंकर थे दोस्तों, उन्होंने प्राकृत भाषा का प्रयोग किया था। और सिख धर्म में दोस्तों आपको पता पंजाबी लैंग्वेज का प्रयोग किया था ना, पंजाबी लैंग्वेज का प्रयोग किया गया था। तो पाली भाषा का प्रयोग किसने किया? गौतम बुद्ध ने बौद्ध धर्म के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन आपका कि छंद की दृष्टि से गणों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? आपको पता होगा कि छंद में दोस्तों गण की संख्या कितनी? आठ है। कौन कौन से हैं? यमाता, राजभान, सलगा दोस्तों, यगड़, मगड़, तगड़, जगड़, सगड़, नगड़, भगड़, है ना, रगड़, ये सब क्या है? आठ होते दोस्तों। गण कितने होते हैं? आठ होते हैं। अब देखिए क्वेश्चन बनता है कि गण कितने अंक संख्याओं से मिलकर बनता है, यानी गण कितने अंक से मिलकर बनता है दोस्तों? तीन का होता है। देखिए मान लिया कि नगड़ लिखा तो इसमें दोस्तों कितने वर्ड हो जाएंगे? नगड़, है ना, तो तीन मिलकर बनेंगे, एक दो तीन। तो कभी कभार ये भी पूछता कितने के समूह को दोस्तों गण बनता है? तीन के, है ना, और टोटल कितने गणों संख्या? तो आठ है। ठीक है, ये भी याद कर लेंगे। चलिए अगला है, अवयव में एच टी एम एल पेज के बारे में मेटा जानकारी होती है दोस्तों किसको? तो हेड को बोलते हैं दोस्तों, हेड यानी कि ऊपरी भाग को। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, सी नामक उच्च स्तरीय प्रोग्रामिंग भाषा में लिखने वाला पहला ऑपरेटिंग सिस्टम कौन सा था दोस्तों? आपको पता होना चाहिए कौन सा था, तो यूनिक्स था। कौन सा दोस्तों? यूनिक्स था। चलिए अगला है, आधा गांव के उपन्यासकार कौन है दोस्तों? तो आपको पता होना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट रचना है राही मासूम रजा दोस्तों, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों। अगर फणीश्वरनाथ रेणु की बात करें तो इन्होंने पहला आंचलिक उपन्यास लिखा था दोस्तों, आपको पता होना चाहिए कौन सा है, मैला आंचल, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है और बहुत बार पूछा गया है, ठीक। तो ये चीज आप याद कर लेंगे, ठीक है। चलिए अगला है आसन्न का पर्यायवाची क्या होता है दोस्तों? आसन्न मतलब क्या होता है? नजदीक। आसन मीन्स होता है बैठना, आसन्न मीन्स होता है नजदीक दोस्तों, तो बिल्कुल अच्छे से याद रखेंगे, आसन मीन्स का होता है नजदीक, ठीक है। चलिए अगला है कि केंद्रीय हिंदी निदेशालय की पत्रिका का क्या नाम है दोस्तों? तो क्या नाम है? केंद्रीय हिंदी निदेशालय की पत्रिका का नाम क्या था? तो भाषा था। क्या था दोस्तों? भाषा था। चलिए अगला क्वेश्चन, पुत्र का स्त्रीलिंग क्या होगा? तो पुत्र का हो जाएगा पुत्री दोस्तों, ठीक है, क्या हो जाएगा? पुत्र का पुत्री, और बेटी किसका होता है? बेटा का दोस्तों। तनय का हो जाएगा तनिया, है ना। चलिए अगला दोस्तों देखते हैं कि पस्त होना मतलब क्या होता है? कहें पस्त हो गए मतलब क्या? हार जाना, ठीक है। ये मुहावरा दोस्तों पस्त होने का मतलब क्या हो जाता है? हार जाना। चलिए अगला है जिसका मूल्य आंका ना जा सके दोस्तों क्या होता है? तो अमूल्य बोलते हैं। क्या होता है? अमूल्य, जिसका मूल्य ही ना आंका जा सके, जिसका कोई मूल्य ना हो दोस्तों, जिसका कोई मूल्य आंका ना जा सके दोस्तों अमूल्य जाए, जो जिसका कोई मूल्य ना हो वो मूल्य रहित हो जाएगा, ठीक है। तो अमूल्य हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। चलिए अगला है, या तो एक एटॉमिक सेंटेंस है या एक स्वीकृत एटॉमिक सेंटेंस दोस्तों क्या है? तो क्या है दोस्तों? तो लिटरल, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही ऑप्शन हमारा हो जाएगा बी नंबर। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, स्वच्छता का विलोम शब्द क्या होगा दोस्तों? स्वच्छता का क्या हो जाएगा? अस्वच्छता हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। चलिए अब देखिए ये दोस्तों आपको पैराग्राफ दिएगा, इसको छांट करके आपको इसके बारे में बताना है। तो पहला चालीसवां क्वेश्चन क्या है कि इस अनुच्छेद के उपयुक्त शीर्षक क्या हो सकता है दोस्तों? तो देखिए यहाँ पे आप पढ़ेंगे दोस्तों तो इसमें आपको जरा जरा से बातों पे लिखेगा दोस्तों। प्रकाश संश्लेषण के बारे में बताया जाएगा कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया में कैसे परिवर्तित होता है, तो आपको पता है कि किसके बारे में बताया गया है, प्रकाश संश्लेषण के बारे में। देखिए आपको दिखेगा प्रकाश संश्लेषण के ही बारे में बताएगा, ठीक है। अगला है कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया धीमी हो जाने पर पानी में कितने किस रसायन की मात्रा बढ़ जाती है दोस्तों? आपको पता होगा कि किसकी बढ़ती है, कार्बन डाइऑक्साइड की। चलिए अगला क्वेश्चन है, प्रकाश संश्लेषण किसके लिए महत्वपूर्ण होता है दोस्तों? तो आपको पता है मछलियों पाल मछली पालन के लिए या फिर प्राणी जगत की भोजनावली। दोस्तों आपको पता है कि हर चीज के लिए दोस्तों होती है, अगर प्रकाश संश्लेषण क्रिया नहीं होगी औषधि नहीं मिलेगी, और दोस्तों मछलियों को दोस्तों मछली के लिए भी होती है, ठीक है। मतलब क्योंकि वहां पे दोस्तों जो अंदर होते हैं ताल वाल में वो भी प्रकाश संश्लेषण से दोस्तों भोजन प्राप्त करते हैं, जो पौधे होते हैं छोटे छोटे, है ना। तो उस दोस्तों इसका इसके उदाहरण के हिसाब से दोस्तों आप इसे पढ़ेंगे दोस्तों उपरोक्त सभी हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप पढ़ेंगे दोस्तों हर चीज के लिए। देखिए ये देखिए यहाँ पे आपको मिल जाएगा मत्स्य पालन के लिए भी प्रकाश संश्लेषण बहुत महत्व ना। तो ये दोस्तों इसके हिसाब से आपको आंसर देना, तो इसका बिल्कुल सही ऑप्शन हो जाएगा चौथा, यानी कि पहला, यानी कि उपरोक्त सभी। चलिए अगला है प्रकाश संश्लेषण क्रिया कहाँ होती है? तो आपको पता होना चाहिए हरे पौधों में होगी, और कहीं कहां से हो जाएगी, ठीक है। चलिए अगला है प्रकाश संश्लेषण होने के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती दोस्तों? आपको पता है कि प्रकाश संश्लेषण के लिए दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड होना चाहिए, जल भी होना चाहिए, प्रकाश भी होना चाहिए, मगर मिट्टी जरूर जरूरत नहीं दोस्तों। आपको पता है कि पानी में जो पौधे होते हैं उनमें मिट्टी नहीं होती, फिर भी वो प्रकाश संश्लेषण क्रिया करते हैं दोस्तों। चलिए पैंतालीस क्वेश्चन क्या है कि कंप्यूटर प्रोग्राम्स का एक समुच्चय जिसका प्रयोग कंप्यूटर पर कार्यों को करने में मदद करने हेतु किया था दोस्तों, वो क्या होते हैं दोस्तों? सॉफ्टवेयर कहलाते हैं दोस्तों। क्या होते हैं? उन्हें हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। चलिए अगला है, क्रोम का कौन सा बॉक्स एड्रेस बॉक्स के साथ साथ सर्च बॉक्स दोनों के रूप में कार्य करता है दोस्तों? कौन सा है? तो ओमनी। क्या है? ओमनी हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, धैर्य शब्द में कौन सा प्रत्यय दोस्तों? धैर्य शब्द में क्या है दोस्तों? या प्रत्यय। क्या है? या प्रत्यय लगा है। चलिए अगला है, विधिक का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो विधिक मतलब होता है दोस्तों कानूनी, है ना, विधिक मतलब क्या होता है? कानूनी। ठीक है, चलिए अगला दोस्तों, अन्न जल में कौन सा समास दोस्तों? अन्न जल, देखिए अन्न और जल दोस्तों क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा। क्या हो जाएगा? द्वंद्व समास हो जाएगा दोस्तों। और आज का ये लास्ट क्वेश्चन दोस्तों, ठीक है, देखिए इसमें लिखा है चैनल प्रति पिक्सल एक रंगीन छवि निर्मित करते हैं, तो कितने? तो तीन चैनल प्रति पिक्सल एक रंगीन छवि निर्मित करते हैं दोस्तों। ये हो गए आपके पचास क्वेश्चन दोस्तों हिंदी और दोस्तों किसके? कंप्यूटर के। अगर आप कहते हैं दोस्तों तो करंट अफेयर और जर्नल जो आपके जीके से और करंट अफेयर से दोस्तों पचास क्वेश्चन पूछेगा तो उनको हम सॉल्व करवा देंगे, ठीक है। और दोस्तों इसके और भी पार्ट लेकर आएंगे, यूपीएसआई के भी लेकर आएंगे पचास पचास क्वेश्चन, जो चालीस चालीस क्वेश्चन करवाए गए थे आपके UP ASI Paper में। तो दोस्तों आपको बहुत अच्छे से हम समझाने वाले हैं, पढ़ाने वाले हैं। अगर पहली बार आप आए हैं चैनल पर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन अवश्य प्रेस करना और एक बार आप हमें जरूर बताना कि वीडियो कैसी लगी। Thank you, धन्यवाद।